एक ऐसा एप है जो आजकल भारत में काफी पॉपलर हो रहा है नियू स्पीड में ऐसी फोटोस की भरमार है जिसमें लोग बूड़े दिख रहे हैं ये एप नया नहीं है, काफी पहले से है लेकिन भारत में आजकल ये ट्रेंड में है दरसल इस एप में कई फीचर्स हैं चिनमें से एक चेरे को बूड़ा दिखाने वाला है इस एप के मताबिक कंपनी आर्टिफिसियल इंटेलिजेंस टेक्नलोजी का यूज़ करके ऐसा करती है ये एप 2017 में लाँच हुआ था क्या इसे यूज़ करने में रिस्क है? क्या ये आपके फोटो लाइबरेरी का फुल एक्सेज लेता है? इस तरह के सवाल लोगों के मन में उठ रहे हैं इस एप को न सिर्फ आम यूज़र्स बलके अब सेलिविटी भी यूज़ कर रहे है और इस वज़े से इसे ज़्यादा हाइप मिल रहा है और इसकी प्राइबसी पॉलिसी क्या कहती है वो भी हम आपको बता देते हैं जब भी आप हमारी सर्विस यूज़ करते हैं हमारी सर्विस आटोमेटिकली कुछ फाइल इन्फोर्मेशन रिकॉर्ड करती है इनमें आपका बैव रिक्वेस्ट, आईपी अड्रस, ब्राउजर टाइप, यूरल और आप इस सर्विस के साथ कितनी वार इंट्रियक्ट करते हैं इस तरह की जानकारी शामिल है पॉलिसी में ये भी कहा गया है कि कम्पणी यूजर डेटा बिना उनके इजाजट के नहीं पेचे गी और नहीं किसी को रेंट पर देगी हालाकि इस एप के ग्रॉप की कम्पणियों को आपका डेटा दिया जा सकता है क्योंकि आपने इसे इसे कॉंसेंट दिया है कंपनी की पॉलिसी के मताबिक अगर कंपनी चाहे तो थर्ड पार्टी एडवर्टाइजिंग पार्डनर्स को कुछ जानकरियां दे सकती है इनमें कुकिज डेटा सामिल है क्या ये एप बैक्ग्राउंड में आपकी फोटो लाइबरी को क्लाउड पर अपलोड कर रहा है इस एप के वाइरल होने के बाद ट्विटर पर कुछ लोगों ने ये बात कही हालांकि सिक्योर्टी रिसर्चर रॉबर्ट बैब्टेश्ट के मताबिक ऐसा नहीं है और इनका कोई प्रमाण नहीं मिला है लेकिन जाहिर है कि जिस फोटो को आप एडिट कर रहे हैं उसका 100% परमिशन आप उस एप को दे रहे हैं एक ट्विटर यूजर ने वीडियो पोस्ट किया है यह iOS का है उन्होंने सबहल उठाया कि बिना परमिशन के यह एप फोटो कैसे ले सकता है इस वीडियो में उन्होंने दिखाया कि iOS की सेटिंग में उन्होंने Allow Face App to Access फोटो को Never पर सेट किया है यानि उन्होंने इस एप को फोटो लेने की परमिशन नहीं दी है लेकिन फिर जब उन्होंने इस एप को उपन किया तो बिना सेटिंग्स में बदलाओ कि यही वो फोटो उस एप पर अपलोड कर पा रही है और दोस्तो हम जिस एप के बारे में बात कर रहे हैं उस एप का नाम है Face App यह आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा और इसके बारे में वेब डेपलेपर जैशुआ नौजी ने ट्वीट किया है उन्होंने कहा है कि Face App से साफ़दान रहें यह Face Aising एप बिना आप से पूछे आपकी फोटो को अपलोड कर रहा है यह एप फ्री है लेकिन इस एप के कई फीचर्स प्रीमियम हैं और उन्हें यूज़ करने के लिए इन एप पर्चेस का यूज़ करना होगा यानि आपको पैसे देने होंगे फिलाल प्राइबसी के सबाल पर Face App की तरप से कोई स्टेटमेंट नहीं आया है जैसे ही कमपनी स्टेटमेंट जारी करेगी हम आपको अपडेट कर देंगे तो दोस्तो अगर आप लोग भी अपने आपको बुढ़ा देखना चाते हैं और देखना चाते हैं कि आप लोग 30 साल के बाद कैसे दिखने वाले हैं एक सिंपल क्लिक में आप अपने आपको 30 साल आगे पाएंगे ऐसा करने के लिए आप लोग प्ले श्टोर पर जाकर फेस एप सर्च कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्सिन में लिंक है वहां से जाकर डाउन्लोड कर सकते हैं और इस वीडियो के वारे में अपनी प्रत्क्रिया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करना बिल्कुर ना भूलें और आगे ऐसी रोमांचिक वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल क्रिक आकाश को तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंग